दोस्तों, आपकी सबसे ज़्यादा फेवरेट लिस्ट कंपटीशन वाली लिस्ट अपडेट हो चुकी है। हम अब की बार दो से तीन दिन लेट हैं, लेकिन फिर भी आपको ये वीडियो हर महीने मिलती ही मिलती है, क्योंकि इस चैनल पे मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि top 10 selling cars की लिस्ट तो आपको ज़रूर मिलेगी ही मिलेगी, चाहे वो लेट हो या मतलब ऑन टाइम हो। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगस्त 2024 में बेची जाने वाली टॉप 10 गाड़ियाँ, और इस महीने तो बिल्कुल कमाल हो गया दोस्तों, क्योंकि ये जो डेटा हमारे सामने आया है इस महीने का, ये बिल्कुल ही अनएक्सपेक्टेड है। तो चलिए देखते हैं क्या-क्या चेंजेस हुए हैं पिछले महीने के मुकाबले, जिससे कि हमें आइडिया हो जाएगा कि मार्केट में सबसे ज़्यादा कंपटीशन में जो गाड़ियां हैं वो कौन सी हैं। वीडियो को एंड तक जरूर देखना दोस्तों। चलिए स्टार्ट करते हैं। Hello everybody and welcome back to our channel study autos. अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सेट करके रखें ताकि आप आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन को मिस ना कर सकें। तो दोस्तों, सबसे पहली जो गाड़ी है हमारी लिस्ट की वो है टाटा की तरफ से टाटा नेक्सॉन, और ये वो गाड़ी है जो कि पिछले महीने के मुकाबले इस महीने तीन पोजीशन डाउन हुई है, मतलब ये टेंथ पे पहुंच गई है। इस लिस्ट को हम हमेशा की तरह डिसेंडिंग ऑर्डर में ही चलाएंगे। तो टेंथ पोजीशन पे रही है दोस्तों टाटा नेक्सॉन, जिसकी बारह हज़ार दो सौ नवासी यूनिट इस महीने बेची गई हैं। अगर बात करते हैं इस गाड़ी के इंजन ऑप्शंस की, तो इसमें आपको 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन मिलता है, टर्बो पेट्रोल इंजन है ये, और 1.5 लीटर का डीजल इंजन मिल जाएगा। अब जल्द ही इसमें सीएनजी भी आने वाली है, तो वो उसके लिए भी लोग काफ़ी वेट कर रहे हैं, जिसकी वजह से इसकी सेल्स थोड़ी सी डाउन पड़ गई हैं। अदरवाइज ये फाइव सिक्स जो पोजीशन होती है उसमें रहती है, मतलब टॉप फाइव में भी ये कई बार आ जाती है। तो अगर बात करते हैं माइलेज की, तो 1.2 लीटर का टर्बो पेट्रोल आपको 17 किलोमीटर का माइलेज जो है वो कंपनी क्लेम करती है, और 1.5 लीटर डीजल में कंपनी क्लेम करती है 25 किलोमीटर पर लीटर का। अगर बात करते हैं दोस्तों इस गाड़ी के प्राइस की, तो ये 8 लाख से स्टार्ट होती है। एक्सशोरूम प्राइस में बता रहा हूँ आपको, एक्सशोरूम न्यू दिल्ली का प्राइस हमारा रहने वाला है सभी गाड़ियों का। ये इन्फॉर्मेशन दोस्तों मैं इसलिए देता हूँ आपको कि अगर आप एक नई गाड़ी देख रहे हैं तो इस वीडियो से आपको हेल्प भी काफ़ी मिलेगी, जिसमें आपको इंजन ऑप्शंस, उसकी माइलेज और प्राइस क्या रहता है वो सारी बातें बता देता हूँ। करंट प्राइसेस मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ। आठ लाख से स्टार्ट होकर पंद्रह लाख आठ हज़ार तक ये गाड़ी आपको एक्सशोरूम न्यू दिल्ली में मिल जाएगी। चलिए अब बढ़ते हैं उस गाड़ी की तरफ जो कि मई महीने के बाद अब इस लिस्ट में आई है। मतलब ये मई में आई थी, उसके बाद जून में, जुलाई में बाहर हो गई थी, लेकिन अब ये फिर से एंट्री करी है नाइन्थ पोजीशन पे। वो है मारुति की तरफ से आने वाली आपकी नेक्सा की तरफ से फ्रॉन्क्स। तो दोस्तों फ्रॉन्क्स की बारह हज़ार तीन सौ सतासी यूनिट इस महीने बेची गई हैं। अगर बात करते हैं इस गाड़ी में मिलने वाले इंजन की, तो वो है 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन प्लस सीएनजी भी मिल जाएगा और 1.0 लीटर का टर्बो पेट्रोल आपको मिलने वाला है। 20 से 22 का माइलेज जो है वो आपको इसमें मिल जाता है पेट्रोल में, और साढ़े अट्ठाईस का माइलेज जो है वो कंपनी क्लेम कर रही है सीएनजी में। तो ये भी एक बेहतरीन गाड़ी है जो कि बहुत ही जल्दी पॉपुलर हुई है। इसने पॉपुलैरिटी जो है वो बहुत ही फास्ट गेन करी है दोस्तों। अगर आपको ये गाड़ी लेनी है तो आपको देना होगा सात लाख इक्यावन हज़ार से एक्स शोरूम प्राइस से स्टार्ट होती है।
तेरह लाख चार हज़ार तक ये आपको मिल जाएगी एक्सोरूम न्यू दिल्ली में। दोस्तों बिल्कुल सोच समझ के डिसीजन लेना है, क्योंकि गाड़ी जो है वो एक बार ही ली जाती है। अगर आप मिडिल क्लास से बिलोंग करते हैं तो आपने बिल्कुल हार्ड अर्न मनी को जोड़ा है पहले, या फिर आप लोन वगैरह लेंगे तो फिर हमें आगे दिक्कत नहीं होनी चाहिए। उस हिसाब से हमें बिल्कुल रिसर्च करके गाड़ी लेनी चाहिए। तो आप हमारे वीडियोज़ को रेगुलर देखते रहें, उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें दोस्तों। चलिए अब बढ़ते हैं अगली गाड़ी की तरफ दोस्तों, जो कि जून के बाद अब इस लिस्ट में आई है, मतलब जुलाई के महीने में ये बाहर थी इस लिस्ट से, और वो है सबसे ज़्यादा पसंद की जाने वाली आपकी प्रीमियम हैचबैक सेगमेंट की गाड़ी नेक्सा बलेनो। बलेनो की दोस्तों बारह हज़ार चार सौ पचासी यूनिट इस महीने बेची गई हैं और इस गाड़ी में भी आपको एक बेहतरीन इंजन मिलता है। 1.2 लीटर का K series four cylinder petrol plus CNG engine इसमें आपको मिल जाता है, जिसमें आपको पेट्रोल में 19 से 22 का माइलेज मिल जाता है, बिल्कुल आराम से कंपनी इतना क्लेम कर रही है। और 30 किलोमीटर पर केजी का माइलेज आपको मिलता है सीएनजी में, जो कि बहुत ही बेहतरीन माइलेज मैं मानता हूं, क्योंकि इस सेगमेंट की गाड़ी में आपको इतना माइलेज मिल रहा है वो इस वजह से क्योंकि बॉडी वेट कम होने की वजह से जो है वो, और मारुति जो है वो अपने इंजन्स को इस हिसाब से ट्यून करती है कि वो बॉडी टू वेट रेशियो बहुत ही बेहतरीन परफॉर्म करते हैं और बेहतरीन माइलेज आपको निकाल के देते हैं। अगर बात करते हैं बलेनो के प्राइस की, तो दोस्तों छः लाख छियासठ हज़ार से गाड़ी स्टार्ट हो गई, नौ लाख तिरासी हज़ार तक आपको एक्स शोरूम न्यू दिल्ली में मिल जाएगी। अब बढ़ते हैं दोस्तों उस गाड़ी की तरफ जो कि डायरेक्टली पाँच पोजीशन डाउन हुई है, मतलब ये पिछले महीने सेकंड पे थी, अब ये सेवन्थ पे आ गई है, वो है आपकी नई नवेली स्विफ्ट। जी हाँ दोस्तों, न्यू जनरेशन स्विफ्ट जो है उसकी बारह हज़ार आठ सौ चवालीस यूनिट इस महीने बेची गई हैं, जिसमें आपको 1.2 लीटर का three cylinder Z series engine मिलता है, जिसमें आपको कंपनी माइलेज क्लेम कर रही है दोस्तों 24 से लेकर 25 किलोमीटर पर लीटर का, जो कि एक बेहतरीन माइलेज है। अगर आप ये गाड़ी ले रहे हैं तो आप सीएनजी पे ना जा करके आप इस गाड़ी पे जा सकते हैं, क्योंकि पेट्रोल में आपको थ्री सिलेंडर इंजन, वो इसमें एक सिलेंडर इसीलिए कम किया गया है ताकि ये बेहतरीन माइलेज आपको दे सके। और दोस्तों इस गाड़ी का जो बेस वेरिएंट है वो काफ़ी बेहतरीन है, मतलब इतना बढ़िया है, इतना बढ़िया पैकेज है वो कि अगर आप उसमें बाहर से म्यूजिक सिस्टम वगैरह लगवा लेते हैं तो फिर आपको कोई भी कमी महसूस नहीं होगी, क्योंकि उसमें ऑल फोर पावर विंडोज़ वगैरह मतलब सारे बेसिक फीचर तो आपको मिल ही जाते हैं। तो अगर आप लेना चाहते हैं स्विफ्ट तो उसका बेस वेरिएंट ही कंसिडर करिए, क्योंकि इसके अपर वेरिएंट्स इतने वैल्यू फॉर मनी नहीं हैं जितना बेस वेरिएंट है। अगर बात करते हैं इस गाड़ी के प्राइस की, अगर आपको लेनी है तो छः लाख उनचास हज़ार से गाड़ी स्टार्ट होती है, नौ लाख उनसठ हज़ार तक ये जाती है एक्स शोरूम न्यू दिल्ली में। चलिए अब बढ़ते हैं उस गाड़ी की तरफ जो कि बिल्कुल इम्प्रूवमेंट पे इम्प्रूवमेंट करती जा रही है, और वो है आपकी महिंद्रा की तरफ से महिंद्रा स्कॉर्पियो। और दोस्तों इस स्कॉर्पियो में मतलब इस इन यूनिट्स में आपको स्कॉर्पियो एन और क्लासिक दोनों की ही यूनिट मिलने वाली हैं। तो पिछले महीने ये एट्थ पोजीशन पे थी, लेकिन इस महीने सिक्स्थ पे आ गई हैं, दो पोजीशन इंप्रूव करके। टोटल तेरह हज़ार सात सौ सत्तासी यूनिट इस महीने बेची गई हैं। अगर बात करते हैं स्कॉर्पियो क्लासिक की, तो दोस्तों ये गाड़ी जो है वो तेरह लाख बासठ हज़ार से स्टार्ट होकर सत्रह लाख बयालीस हज़ार तक आपको मिलती है, जिसमें आपको एक ही इंजन ऑप्शन मिलता है 2.2 लीटर का एम हॉक डीजल इंजन, जिसमें आपको 16 से साढ़े सोलह का माइलेज जो है वो कंपनी क्लेम कर रही है। तो इतना माइलेज भी ये गाड़ी शायद ही निकालती होगी, क्योंकि इसको रफ एंड टफ चलाया जाता है, आराम से तो शायद ही कोई चलाता होगा इसको, ये बनी ही इसके लिए है। लेकिन अगर दोस्तों बात करते हैं स्कॉर्पियो एन की, तो इसमें आपको दो इंजन ऑप्शन मिलेंगे, 2.0 लीटर पेट्रोल और 2.2 लीटर वही डीजल इंजन आपको दिया गया है। दो इंजन ऑप्शन इसमें आपको मिल जाते हैं। 14 से लेके 18 का माइलेज दोनों ही इंजन आपको इस बीच का रेंज का मतलब माइलेज दे देंगे। और बात करते हैं प्राइस की, तो तेरह लाख पिचासी हज़ार से गाड़ी स्टार्ट होगी, चौबीस लाख चौवन हज़ार तक आपको एक्स शोरूम न्यू दिल्ली में मिल जाएगी। चलिए अब बढ़ते हैं उस गाड़ी की तरफ जिसकी एक पोजीशन डाउन हुई है, मतलब पिछले महीने फोर्थ पे थी, अब ये फिफ्थ पे आ गई है। वो है आपकी सबसे ज़्यादा पसंद की जाने वाली माइक्रो एसयूवी टाटा पंच। जी हाँ दोस्तों, टाटा पंच की पंद्रह हज़ार छः सौ तैंतालीस यूनिट इस महीने बेची गई हैं, जिसमें आपको 1.2 लीटर का थ्री सिलेंडर पेट्रोल इंजन मिलता है, जो कि सीएनजी के साथ भी अब आता है। और इसमें आपको 20 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज कंपनी क्लेम कर रही है पेट्रोल में, 26 का माइलेज कंपनी क्लेम कर रही है सीएनजी में, जो कि बेहतरीन, मतलब इससे भी ज़्यादा माइलेज लोग निकाल रहे हैं। मैं खुद, मेरे दोस्त हैं, उनसे पूछता हूँ, उनके पास पंच सीएनजी है, बेस वेरिएंट लेते हैं पंच का, और सबसे ज़्यादा मोस्ट सेलिंग वेरिएंट भी वही है। लगभग आठ लाख के आसपास उसको आप ऑन रोड लेके आ सकते हैं। अगर बात करते हैं इसके एक्सशोरूम प्राइस की, तो छः लाख तेरह हज़ार से स्टार्ट हो गए, दस लाख बीस हज़ार तक इसके सभी वेरिएंट्स आपको एक्सशोरूम न्यू दिल्ली में मिल जाते हैं। तो ये थी दोस्तों आपकी पंच। अब बात आती है अगली गाड़ी की जिसकी एक पोजीशन डाउन हुई है अगेन, और वो है मारुति की तरफ से आपकी मारुति वैगनार। तो दोस्तों मारुति वैगनार की 16,450 यूनिट इस महीने बेची गई हैं, जिसमें आपको 1.0 लीटर यानी 1 लीटर का पेट्रोल प्लस सीएनजी इंजन मिलता है और 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन मिलता है। दो इंजन ऑप्शन आपको इसमें मिल जाते हैं, जिसमें आपको 24 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज जो कंपनी क्लेम कर रही है पेट्रोल में, और 34 किलोमीटर पर केजी का माइलेज आपको मिल जाता है सीएनजी में, जो कि मतलब एक बहुत ही बेहतरीन नंबर है दोस्तों माइलेज के मामले में। ये गाड़ी सीएनजी में बहुत ही बेहतरीन माइलेज आपको दे देती है। पाँच लाख चौवन हज़ार से गाड़ी का प्राइस स्टार्ट होता है और सात लाख बत्तीस हज़ार तक ये आपको टॉप वेरिएंट इसका मिल जाएगा एक्स शोरूम न्यू दिल्ली में। अब बढ़ते हैं उस गाड़ी की तरफ जिसकी दो पोजीशन डाउन हुई हैं, क्योंकि पिछले महीने टॉप कर रही थी इस लिस्ट को, लेकिन अब ये थर्ड पे आ गई है, और वो है दोस्तों आपकी Hyundai की तरफ से आने वाली क्रेटा। तो Hyundai क्रेटा की सोलह हज़ार छः सौ बहत्तर यूनिट इस महीने बेची गई हैं। इसमें आपको तीन इंजन ऑप्शन मिलते हैं दोस्तों, जो कि बहुत ही बढ़िया बात है, क्योंकि आपको इंजन्स का ऑप्शन ज़्यादा मिलता है, वहाँ आपको सेलेक्ट करने की जो कैटेगरी है वो थोड़ी सी वाइडर हो जाती है। तो 1.5 लीटर का नेचुरल एस्पिरेटेड इंजन, 1.5 लीटर का टर्बो इंजन, और पेट्रोल में ही मैं बात कर रहा हूँ, और 1.5 लीटर का डीजल आपको मिल जाता है। तो इस गाड़ी में आपको तीन इंजन्स का ऑप्शन दिया गया है।
सत्रह से लेकर बाईस किलोमीटर पर लीटर का माइलेज कंपनी क्लेम कर रही है, मतलब सभी इंजन आपको इस रेंज के बीच में माइलेज दे देंगे। अगर बात करते हैं दोस्तों क्रेटा के प्राइस की, तो 11 लाख से गाड़ी स्टार्ट होती है एक्स शोरूम न्यू दिल्ली में और बीस लाख पंद्रह हज़ार तक इसका टॉप वेरिएंट आपको मिल जाएगा एक्स शोरूम न्यू दिल्ली में। अब बढ़ते हैं दोस्तों उन गाड़ियों की तरफ जो कि मतलब एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहे थे कि ये दो गाड़ियां टॉप टू में भी रह सकती हैं। एक की तो चलो हो सकता था कि ये टॉप टू में या टॉप वन हो सकती है, कभी मतलब इस लिस्ट को टॉप कर सकती है, लेकिन जो सेकंड पोजीशन पे जो गाड़ी है ना वो हम एक्सपेक्ट नहीं कर पा रहे थे। तो दोस्तों वो है आपकी मारुति की तरफ से आने वाली एमयूवी सेगमेंट की गाड़ी अर्टिगा। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, अर्टिगा ने इस महीने इस लिस्ट को सेकंड पोजीशन के टॉप किया है। हो सकता है अगले महीने कहीं जाएगी, क्योंकि ये लिस्ट बिल्कुल ही अनप्रेडिक्टेड होती है। तो इस लिस्ट में आपको अर्टिगा सेकंड पे इसलिए दिख रही है क्योंकि ये टैक्सी में भी बहुत ज़्यादा चलती है और इसको पर्सनल यूजेस के लिए सेवन सीटिंग में सबसे बढ़िया गाड़ी आपको यही मिलती है, जिसमें आपको बेहतरीन माइलेज मिल जाती है। इसमें आपको मिलने वाला 1.5 लीटर का जो इंजन है उसमें पेट्रोल प्लस सीएनजी इंजन आपको ये दिया गया है। तो दोस्तों 20 किलोमीटर का माइलेज कंपनी क्लेम कर रही है पेट्रोल में और 26 किलोमीटर का माइलेज आपको मिल जाता है सीएनजी में। तो इस वजह से ये बहुत ही ज़्यादा बिकती है। प्राइस भी काफ़ी सही है इसका, आठ लाख उनहत्तर हज़ार से गाड़ी स्टार्ट होती है और तेरह लाख तीन हज़ार तक इसका top variant ex showroom New Delhi में मिल जाता है। कंफर्ट भी काफ़ी सही है। अगर सेफ्टी को साइड कर दी जाए तो मारुति की गाड़ियाँ मतलब कोई भी बीट नहीं कर सकता इनको, किसी भी कंपनी से बीट नहीं होंगी, क्योंकि मारुति जो है वो फोकस करती है इंडियन कस्टमर्स को, मतलब वो बिल्कुल अच्छे से जान चुकी है कि यहाँ माइलेज ज़्यादा चाहिए, लो मेंटेनेंस गाड़ी चाहिए, आराम भी अच्छा मिल जाए, इंजन भी काफ़ी बढ़िया चाहिए, रिलायबल गाड़ी आपको मारुति ही प्रोवाइड करवा रही है। चलिए अब बढ़ते हैं किंग ऑफ दिस लिस्ट की तरफ, जिसकी पांच पोजीशन इंप्रूव हुई है, मतलब सीधा ये सिक्स से फर्स्ट पे आके बैठ गई है और वो है आपकी मारुति की तरफ से आने वाली कॉम्पैक्ट एसयूवी सेगमेंट की गाड़ी, बहुत ही लोगों द्वारा पसंद की जाती है और वो है ब्रेजा। दोस्तों ब्रेजा की 19,190 यूनिट इस महीने बेची गई है। सेम इंजन आपको मिलता है अर्टिगा में, जो आपको इंजन मिलता है वो सेम इंजन इसमें आपको मिल जाता है। तो माइलेज 1.5 लीटर का जो ये इंजन है इसमें आपको माइलेज 19 से 20 का मिलेगा और 25 साढ़े पच्चीस के आसपास का माइलेज इसमें क्लेम कर रही है कंपनी सीएनजी में। तो एक बहुत ही बेहतरीन पैकेज आपको प्रोवाइड करवा रही है कंपनी। दोस्तों इसका बेस वेरिएंट है जो कि सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी यहाँ बन जाता है, क्योंकि उसमें आपको प्राइस कम मिलता है, मतलब कम प्राइस में आ जाता है वो, और बेसिक फीचर मिल जाते हैं। बाहर से कुछ रेट्रोफिटमेंट करवा करके वो गाड़ी आपकी 10 लाख में बिल्कुल अच्छे से तैयार हो जाती है। अगर बात करते हैं प्राइस की तो आठ लाख चौंतीस हज़ार से गाड़ी स्टार्ट होती है, चौदह लाख चौदह हज़ार तक ये गाड़ी आपको टॉप वेरिएंट इसका मिल जाएगा एक्स शोरूम न्यू दिल्ली में। तो दोस्तों अगर बात करते हैं ब्रेजा की, तो इस गाड़ी को खरीदने के आठ सॉलिड पॉइंट के बारे में हमने आपको बताया था, उस वीडियो पे काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला मुझे। अगर आपने वो वीडियो चेकआउट नहीं किया है तो उस वीडियो को चेकआउट कीजिए, उसके कमेंट्स पढ़िए, आपको पता लग जाएगा कि इस गाड़ी के कितने ज़्यादा मतलब अच्छे रिव्यूज़ हैं, कितने बैड रिव्यूज़ हैं, माइलेज कितना दे रही है, कौन लोग कितना इससे खुश है या किसकी क्या शिकायत है, वो सारी बातें आपको पता लग जाएंगी। दूसरी चीज़ मैं ये कहना चाहूँगी कि अगर आप नई गाड़ी लेना चाहते हैं तो सबसे ज़्यादा फोकस कीजिए टेस्ट ड्राइव पे और थोड़ी सी रिसर्च साथ साथ करते रहिए। जो लोग गाड़ी को यूज़ कर रहे हैं उनसे बात करते रहिए। यूट्यूब पे लॉन्ग टर्म रिव्यूज़ भी देखिए आप। मैं नहीं कहता कि बिल्कुल नई जो शोरूम से वीडियो बनाते हैं उनकी वीडियो ज़्यादा देखें, उनके भी देखिए, कोई बात नहीं है, लेकिन सबसे ज़्यादा लॉन्ग टर्म रिव्यूज़ हैं उनको ज़्यादा देखिए। अदरवाइज़ सबसे ज़्यादा जो आपको फ़ायदेमंद रहने वाला है वो है कि अगर कोई यूज़ कर रहा है उससे आप पूछिए, अपने एरिया में, अपने आसपास, अपने रिलेटिव्स में कोई भी यूज़ कर रहा है उससे पूछिए कि गाड़ी के रिव्यूज़ आप कैसे देंगे। तो दोस्तों ये थी हमारी top 10 selling cars की लिस्ट अगस्त 2024 की। तो इस महीने ब्रेजा ने इसको टॉप किया है क्योंकि बीच बीच में कंपनी जो है, मारुति जो है, वो याद दिलाती रहती कि बाप तो बाप होता है। इस वजह से मतलब टॉप में आपको, टॉप फाइव में भी आपको मारुति की तीन गाड़ियाँ मिल रही हैं। मतलब लगभग मार्केट जो है वो मारुति कैप्चर करके चल रही है और इसका रीज़न है कि वो काफ़ी ज़्यादा टाइम से मार्केट में है। इंडियन कस्टमर्स को बहुत ही अच्छे तरीके से वो पहचान चुकी है, जान चुकी है और देखिए चेंजेस भी उसी के अकॉर्डिंग कर रही है। अब इसकी डुअल सिलेंडर टेक्नोलॉजी भी जल्दी ही आ रही है। पहले टाटा लेके आई, उसके बाद Hyundai में आई है, अब आपको मारुति में भी वो मिलने वाली है। उसके बाद तो मतलब बूट स्पेस का जो इश्यू है वो ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद इसकी गाड़ियाँ और भी ज़्यादा अच्छे से बिकेंगी। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतनी ही जानकारी। अगर आपको वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सेट करके रखें ताकि सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। चलिए मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks, have a good day.